Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको फोर फाइव ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी Frock बनाना सिखा रहे हैं, जिसके लिए हमने 75 सेंटीमीटर Frock फैब्रिक लिया है और 60 सेंटीमीटर फ्रिल और पाइपिंग का फैब्रिक लिया है। यहाँ पर फ्रेंड्स, यहाँ दो Frock के पीस हमने ले लिए हैं, जिसकी लेंथ 21 इंच है और चौड़ाई भी 21 इंच है। अब हम इसको ऐसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर हमारी हो गई हैं। ऊपर की साइड से यहाँ नेक के लिए हमें इस पर सिक्स इंच का निशान लगा लेना है। इस जगह भी हमें इस पर सिक्स इंच का निशान लगा लेना है। अब दोनों निशानों को हम ऐसे गोलाई करते हुए मिला लेते हैं। आर्म होल की लेंथ हमें यहाँ पर थ्री इंच रखनी है। इसमें हम हल्का सा कट लगा लेना है। टोटल लेंथ हमारी ट्वेंटी वन इंच है, तो ट्वेंटी वन इंच पर ही हम सब जगह इस पर निशान लगा लेते हैं। अब इन निशानों को हम ऐसे करते हुए यहाँ से मिला लेते हैं। दोनों निशान यहाँ पर हमने लगा लिए हैं। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ऊपर की साइड से भी हमें इतना ही सेम कटिंग कर लेना है जितना हमने इसमें निशान लगाया हुआ है। यहाँ पर हल्का सा हमें इसमें कट लगा लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, Frock के ये दोनों पीस हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। ये हमने थ्री पीस फ्रिल के लिए लिए हैं, जिसकी लेंथ फाइव इंच है और चौड़ाई में ये फोर्टी वन इंच है। फ्रेंड्स, यहाँ पर फोर्टी वन इंच का ये फ्रिल हमने लेंथ में ले लिया है। थ्री फ्रिल हमने यहाँ लिए हैं, तीनों हमारे बिल्कुल बराबर हैं। एक फ्रिल को हम बीच में से काट लेते हैं और आधा एक फ्रिल में जोड़ लेते हैं और आधा फ्रिल एक में जोड़ लेते हैं, जिससे हमारे फ्रिल की लेंथ ज़्यादा हो जाएगी और हमारी Frock के घेरे में ये आराम से लग जाएगा। इसको एक साइड से हमें फोल्ड कर देना है और एक साइड से हमें इसमें चुन्नटें डाल लेनी है। यहाँ पर भी ये तीन फ्रिल हमने ले लिए हैं, थ्री इंच की चौड़ाई के हैं ये और फोर्टी वन इंच की लेंथ के हैं। बड़े वाले फ्रिल और छोटे वाले फ्रिल चौड़ाई में लेंथ में हमें बिल्कुल बराबर लेने हैं फोर्टी वन इंच के। यहाँ पर भी हमने सेम बिल्कुल बराबर अपने फ्रिल लिए हैं। एक फ्रिल को हम बीच में से कट कर देते हैं और आधा इस फ्रिल में हमें इसको लगा देना है और आधा इस फ्रिल में हमें इसको लगा देना है। उसके बाद हमें यहाँ से इसको फोल्ड करना है और ऊपर की साइड हमें इसमें चुन्नटें डाल लेनी है। ये स्ट्रिप के लिए और आर्म होल में लगाने के लिए हमने पाइपिंग ली है। पाइपिंग हमारी 1.5 इंच और 18 इंच की है। ऐसे फोल्ड करते हुए हमें इसकी स्ट्रिप बना लेनी है। ये दो पाइपिंग नेक के लिए हमने ले ली है। ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम अपने जो फ्रील में आधा फ्रील हमने जोड़ा हुआ है उस पर सिलाई लगा लेते हैं। इस फ्रील को हम नेल्स नेल्स से ऐसे कर देते हैं। नीचे की साइड से हमें इसको फोल्ड कर देना है। दूसरा फ्रील भी हमें सेम अपना ऐसे ही तैयार कर लेना है। पूरे फ्रील को हम अपने फोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए फ्रील हमारे यहाँ से फोल्ड हो गया है। अब हम इसमें बारीक बारीक से चुन्नटें डाल लेते हैं। फ्रेंड्स, चुन्नटें डालकर हमें इसको Frock के घेरे के बराबर कर लेना है। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी हमारी इसमें प्लेट्स डालकर हमने इसको तैयार कर लिया है। अब ये हमारे छोटे वाले फ्रील हैं, इसको भी हम ऐसे ही सिलाई लगा लेते हैं और एक साइड से इसको भी हमें फोल्ड कर लेना है। बारीक सा फ्रील यहाँ पर हम फोल्ड कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। यहाँ पर भी हमें ऐसे ही चुन्नटें डाल लेनी है जैसे हमने नीचे वाले फ्रिल में, बड़े फ्रिल में अपने डाली हुई है। दोनों में सेम एक से डिज़ाइन की ही प्लेट्स हमें यहाँ पर डालनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी हमारी ये फ्रिल चुन्नटें डलकर तैयार हो रही है। फ्रिल में हमने दोनों में चुन्नटें डाल ली है। अब हम इसको एक दूसरे के ऊपर यहाँ पर रख लेते हैं और इसमें सिलाई लगा देते हैं। एक दूसरे के साथ फ्रिल को हम जोड़ देते हैं, जिससे जब हम इसको Frock में लगाएंगे तो हमें परेशानी नहीं होगी। फ्रेंड्स, इसी तरीके से काफ़ी प्यारे प्यारे से डिज़ाइन की वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है, जिसमें आपको बेबी की Frock और सूट की सबकी वीडियो मिल जाएगी और हर साइज़ की वीडियो मिल जाएगी, जिसमें हमने कटिंग और stitching भी बताई हुई है। ये यहाँ पर हमारे फ्रिल तैयार हो गए हैं। अब Frock के नीचे के घेरे पर हम इसको रख लेते हैं और इस पर सिलाई लगा देते हैं। फ्रिल को हम अपनी Frock के साथ जोड़ लेते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितना प्यारा सा हमारा ये डिज़ाइन बन गया है। अब सभी फैब्रिक ऊपर की साइड करते हुए हम इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं, जिससे ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाती है और जल्दी से बच्चों के पहनने के बाद उधड़ती भी नहीं है।
ये देखिए, घेरे पर हमने फ्रिल अपने लगा दी है। अब हम नेक पर अपने पाइपिंग लगाते हैं। फ्रेंड्स, पाइपिंग को हमें Frock की रोंग साइड पर रखना है और पाइपिंग को हमें खींचकर सिलाई लगानी है। ये देखिए, सिलाई हमने लगा दी है। अब हम पाइपिंग को Frock की राइट साइड पर पलट लेते हैं और दो बार इसको फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हम सिलाई लगा देते हैं। सभी फैब्रिक हमें इसी में नीचे की साइड को दाब देना है, जिससे इसमें बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पाइपिंग हमारी लगकर तैयार हो गई है। अब हम यहाँ से जहाँ आर्म होल में हमने कट लगाया हुआ है, वहाँ से अपनी दूसरी स्ट्रिप लेते हैं और यहाँ पर रखकर इसको लगा देते हैं। इसको भी हमें हल्का सा खींच कर लगाना है। अब एक साइड से हमें फोल्ड करना है, दूसरी साइड से फोल्ड करना है और एक बार और हमें इसको फोल्ड कर लेना है और इस पर सिलाई लगा देनी है। फ्रेंड्स, इस स्ट्रिप पर जब हम सिलाई लगा रहे हों तो हमें इसको ज़रूरत से ज़्यादा खींचना नहीं है, क्योंकि हमारी पाइपिंग रेब की है, नहीं तो ये खींचकर पतली और लंबाई में ज़्यादा हो जाएगी। ये देखिए, यहाँ पर हमने अपनी पाइपिंग लगा ली है और आर्म होल में भी और स्ट्रिप भी इसी के साथ बना ली है। अब हम यहाँ पर दूसरे आर्म होल में नीचे की साइड से लेते हैं। एक में हमने ऊपर की साइड से लिया है, एक में हम नीचे की साइड से पाइपिंग को लेते हैं। ये हमारी सिलाई लग गई है। अब हम इसको भी फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेते हैं। ऐसे ही हमें इसकी भी डबल फोल्ड करते हुए स्ट्रिप तैयार कर लेनी है। ये देखिए, यहाँ पर दोनों स्ट्रिप हमारी लग गई हैं और फ्रिल भी नीचे की साइड लग गया है। अब हमने ये बो के लिए फैब्रिक लिए हैं, जिसकी फोर और सिक्स इंच की लेंथ है। हमें बो को डबल कर लेना है और इसके ऊपर वन इंच की सिलाई लगा लेनी है। इस साइड पर भी हम इस पर वन इंच की सिलाई लगा लेते हैं। बीच का हिस्सा हमें इसका खुला छोड़ देना है। अब हम इस सिलाई को बीच में कर लेते हैं और यहाँ पर साइडों पर इसके सिलाई लगा लेते हैं। इस साइड पर भी हमें इसके ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है।
यहाँ पर दोनों सिलाई हमने लगा दी है, अब हम इसको पलट लेते हैं। किसी भी चीज़ की मदद से हम इसके कोने निकाल लेते हैं। अगर आप कैंची की मदद से कोने निकाल रहे हों तो ध्यान रहे आपकी सिलाई कटे नहीं, कपड़ा कटकर हमारी कैंची बाहर निकल जाती है अगर हम ज़्यादा ज़ोर से इसके अंदर की तरफ फोल्ड करते हैं। बीच में हम बो में निशान लगा लेते हैं और इसमें चुन्नटें डाल लेते हैं। फ्रेंड्स, आप हाथ की सुई की मदद से भी इसमें चुन्नटें डाल सकती हैं और मशीन की मदद से भी इसमें चुन्नटें डाल सकती हैं। अगर आप मशीन से डाल रही हों तो तीन से चार सिलाई हमें इसके ऊपर लगानी होती है और चुन्नटों को बीच से कम करते रहना होता है। ये बो हमारी बनकर तैयार हो गई है। सभी बो हमने ऐसे ही बना ली है अपनी। अब हमें इस बो को यहाँ पर Frock के बीच में रखकर सिलाई लगा देनी है। आप हाथ की सुई की मदद से भी इसमें सिलाई लगा सकती हैं। दो तीन बार इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है ताकि हमारी बो खुले नहीं। अब यहाँ पर हम इस स्ट्रिप में भी इसी तरीके से अपनी बो लगाएंगे, जिससे ये बेबी के पहनकर बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगी। यहाँ पर हमें इस स्ट्रिप में बो को कर दिया है और अब हम इसके ऊपर सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बनकर बहुत ज़्यादा प्यारा लगता है और समर के मौसम के लिए तो बहुत ही इजी तरीके से आप इसको बना सकते हैं। ये देखिए हमारी यहाँ ये डिज़ाइन कितना प्यारा सा बो का लुप्पी वाला बनकर तैयार हो गया है। दोनों बो यहाँ पर स्ट्रिप में भी हमने लगा दी है और Frock भी पीस भी अपने दोनों हमने तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको डबल कर लेते हैं यहाँ से और इसके साइड में फिटिंग की सिलाई हम लगा लेते हैं। दोनों साइड में हमें ऐसे ही सिलाई लगाकर इसको तैयार करना है। नीचे की साइड से पक्का करते हुए हम निकाल देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी यहाँ पर ये हमारी Frock बनकर तैयार हो गई है। नीचे की साइड हमने इसमें फ्रिल लगा दिया है और बो का डिज़ाइन भी आप स्ट्रिप का भी देख सकते हैं। कितना प्यारा सा ये डिज़ाइन बन गया है। पहनकर जब बो बेबी के शोल्डर पर आएंगी तो ये और ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।